गाइस आज हम पहली बार दो फैर को निकले हैं क्योंकि हमेशा ये वीजी रहते हैं तो और हमेशाम को ही जैसे ड्यूटी अवर्स के बाद ही हमें जाना पड़ता था तो आज इनोंने थोड़ा सा पर्मिशन लेके जल्दी आये हैं तो हम लोग न मसकट घुमने जा रहे हैं तो आज हम लोग आपको मसकट की जो बीच हैं मत्रा बीच मसकट में बहुत सारे बीचिस हैं जो मत्रा बीच है ना वहां का विजिट आपको मैं आज करा दूंगी तो बने रहे हैं मेरी फ्लॉग में आज इतना क्लावडी है क्लाइमेट यह देखिए पूरा क्लावड है और इसका जो छाया है ना अड़के उपर गिर रहा है यह देखिए काला पहाड नहीं है वह पहाड बाइड ही है लेकिन कुछ जगे पे सूरज की रोशनी बढ़ रही है और कुछ जगे पे कुछ नहीं बढ़ रहा है इसलिए गाइस जैसे नीजवा से आप मसकट की तरफ निकलते हो तो बीच में आपको इतनी सुन्दर सुन्दर पहाड और अलग-अलग कलर्स की हर एक डिफरेंट-डिफरेंट कलर्स की पहाड आपको देखने को मिलते हैं दोनों साइड में दोस्तों और यह जो क्लावड का यह सब यहां पर उस पहाड पहाड है सबसके फफान पर आस पास में कुछ रिफरेंट बहुत थे हैं और कॉफी शॉप्स भी राते है तो अभी हम पेट्रोल भरवा के निकल रहे हैं यह दिखे कुछ इस तरह से बुझा के वह में डोड पे जॉइन होता है भी हम लोग अलकुर्रम स्ट्रीट आगे यह दिखे यह रहा अलकुर्रम स्ट्रीट कि आगी सम्हाइब शंहीं हम वह मत्र पहुच गए हैं और मत्रा में ही हमें कहा जाना यह देखें यह Het起 ₺ स्ट्राफ केट है यहां से हम अर्टव करेंगे तो मत्रा स्टार्ट हो जैगा यह एक है है देखे समंदर रहता हैां यहां से बैठे बैठे कार में हम वेचे सीट यहां रएन सवा सिंहां यह देखिए पूरा समंदर भी समंदर है जहां देखोगे महाँ पूरा समंदर है और लोग यह पर वाग करने के लिए आते हैं देखिए यह को फॉन्टेन इक निए ए समंदर का पानी ही लेकाई पूंटेन बनाया है यह देख सकते आप और यह देखे आप और यह देखे आप से पूरा समंदर के पूरा पूरा खिनारे पे यह ऐसे बने हो गया है अब हम समंदर के पास जा रहे हैं क्योंकि यह साइड में यह सारे दिखाते हुए जाओंगे तो बिल्कुल पिछे ऐसे ही पानी है समंदर का और वो शिप खड़े है यह दिखिए यह पास से दिखा देखिए हो यहां पर यह रहा है और यह पहार और इसके नीचे यह फांटेन गाइस आज मैंने शॉट्स के लिए थोड़ा से यह बीच की साइड में अपना शूट करवा रही थी और आज का पूरा जो यह मेरी वीडियोग्रफी का और पिक्टर्स का जो क्रेडिट मेरी हजबन को जाता है हमेशे मेरी शिकायत यह रहती है कि यह मेरी को को आपरेट नहीं करते हैं लेकिन आज पूरा पूरा इन्होंने मेरा साथ दिया और मैंने जैसे बुला उस तरह से मेरा यह वीडियो कर रहे थे और फोटोस भी निकाला और मैं आज बहुत खुश हूँ ताकि मेरे शोट्स के लिए कुछ अच्छे अच्छे पोस भी मिले और ओभी मेरी हैजबन ने शूट किया तो इसलिए मुझे बहुत ही ज़्यादा खुशी है इस बात की जैस यह हम दोनों खड़े हैं अभी ही मत्रा बीच बीच में यह देखिए और इस तरह से कुछी रोड है यह और आज हम दो यहाँ पर आके शूट कर रहे हैं और यह देखिए गाइस बीच पे खड़े होके हम दोनों अपना कुछ अच्छे मुवमेंट्स को कैप्चर कर रहे थे और मैं इनको बोल रही थी कि स्माइल करो मेरे हजबन बहुत सिरियस खड़े थे इसलिए मैंने बोला कि स्माइल करो थोड़ा सा यह दो देखिए खूपर एक दम मैं खंटम को पाखी थी कि यहां पर आके वो लोग डेली तो बैठते ही है शाम को क्योंकि वाक करने वाले यह दिखिए वह एसे साइड में ना यह फूट पाथ सबना है ना यहां पर वाक करते हैं सब लोग यहां पर रेलाक्स करते हैं वो गुंबच जैसा बनाया है वहां पर गाइस मैं अभी अपना व्लोग वेंड करने लगी हूँ तो अगर मेरी वीडियो पसंद आया है तो प्लीज लाइक करें शेर करें कमेंट करें और सब्सक्राइब जरूर करना हैं तो अप लोग सब लोगों की हेल्प की बहुत जरूरत है सब लोग मेरी चैनल को जो नए वीवर्स है जो पहले किये हैं वो नहीं जो आल्रेडी कर चुके उनको उनके लिए नहीं है जो अभी नए नहीं जो देख रहें बिना सब्सक्राइब किये उनको सब्सक्राइब करने के लिए बोल रहे हूं सब् झाल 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 झाल